तो आपका इस वीडियो में स्वागत है तो इस वीडियो में हम पैरललोग्राम क्या होता है पैरललोग्राम लॉफ एडिशन वो क्या होता है वो हम देखने वाले हैं तो चले शुरू करते हैं अभी तो पैरललोग्राम ये लॉफ है ऐसा यह आपको exam में लिखना होगा ऐसे का ऐसा ही और इसका आपका marks मिलेगा ठीक है तो यह ऐसा definition है अब यह देखके तो ऐसे समझ में नहीं आएगा तो इसको practically देखते ही क्या होता है ठीक है तो यह law ऐसा कहता है कि अगर ऐसे दो forces है F1 और F2 तो F1 और F2 ऐसे दो forces है और उनके बीच में यह F1 है यह F2 है उनके बीच में अगर theta angle है ठीक है तो अगर इनके बीच में theta angle है तो उनका resultant जो भी आएगा उन दो forces का मैंने बताया है इसके पहले वाले वीडियो में कि resultant क्या होता है वो आप देख लिचे प्लीज तो यह law ऐसा कहता है कि F1 और F2 के बीच में अगर theta angle होगा तो उनका resultant क्या होने वाला है उन F1 और F2 का mod उनका square और फिर बादने 2 F1 F2 cos theta ठीक है यह ऐसा formula है तो resultant का magnitude उन दोनों के magnitude का square और उन दोनों को magnitude को add multiply करके 2 से multiply और फिर बादने cos theta ठीक है तो F1 और F2 उनका force का नाम भी वही है और उनका magnitude भी वही है ठीक है अगर आपको doubt हो रहा है तो इसमें यह लगा लिटा हूँ है ठीक है तो यह ऐसा है कुछ तो resultant का जो mod मैंने mod लगा दिया तो यह सब magnitude है अभी ठीक है तो इनका ऐसा हो जाएगा ठीक है तो यह इतना सा law है बस और उसको इतना बड़ा लिखा हुआ मेरे तो आपको यह रटना पड़ेगा आपको समझना पड़ेगा अगर आप पहले से समझ जाओगे यह ऐसा होता है तो आप इसको रट भी सकते हो ठीक है तो ठीक है स्टार्टिंग में इतना हो गया अभी फिर बाद में वो कुछ-कुछ examples में हमें यह find out करने बोलता है कि alpha find out करो अभी alpha की मतलब क्या है कि alpha वो angle है जो resultant और इन दो forces में से कोई भी force होगा उन दोनों के बीच का angle यहाँ पर मैंने alpha angle को कैसे define किया है कि alpha is the angle between f1 force और r ठीक है तो resultant और f1 के बीच में जो भी angle होगा यहाँ पर उसको मैंने alpha बोला है आप इसका उल्टा भी कर सकते हो f2 ठीक है यहाँ पर मैं बिटा लगा देता हो कोई problem नहीं है ठीक है तो यह tan alpha आपन कैसे निकाले मतलब alpha की value आपन कैसे निकाले तो tan alpha will be equal to f2 sin theta upon f2 cos theta plus f1 अभी आपको यह रटना पड़ेगा पर अगर आपको यह रटना नहीं है तो आप इसका derivation भी करवा सकते हो तो derivation कुछ इस तरह से है अगर यह alpha angle r और f के बीच में है तो उसका derivation ऐस तरह से है कि यहाँ पर देखिए मैंने यह दोनों forces को थोड़ा सा ऐसे tilt करके यहाँ पर ऐसे बना हुआ है यह दोनों forces वेले ऐसी थी फिर उनकों के tilt किया ऐसे कर दिया और r की value ऐसे ऐसे आगे तो मुझे alpha चाहिए तो alpha चाहिए तो आप पहले तो यह triangle a,b,c देख लिजिए तो triangle a,b,c में आपका triangle a,b,c है ना यह तो यहाँ पर अपने को angle alpha चाहिए तो angle alpha चाहिए तो अपने इसका tan alpha कैसे लिखेंगे tan alpha will be c,b, upon,ab, ठीक है तो tan alpha will be c,b, upon,ab अभी c,b, upon,ab है तो c,b, क्या होगा c,b, के लिए आपने को कुछ ना दुशा चाहिए तो c,b, के लिए हमने क्या किया यह जैसे f,2 था ना यहाँ पर तो f,2 को जरा सा मैंने सरकाया मतलब ऐसे parallely उसको सरकाया मैंने और यहाँ पर लेकी आया कैसे किया f,2 ऐसा था तो f,2 को मैंने parallely उसको थोड़ा सा खिसकाया और यहाँ पर लेकी आया तो f,2 और उसके बीच में f,2 और f,1 के बीच में theta angle था तो यहाँ पर भी parallel ही मैंने यहाँ पर सरका है उसको इसलिए यहाँ पर भी theta angle हो ना ठीक है क्योंकि parallel मैंने किया है movement किया है तो यह चीज क्या होगी यह cb की value क्या हो सकती है cb की value यहाँ पर देख लिजे यह f2 है और यहाँ पर theta है तो यह क्या होगा cb will be f2 sin theta ठीक है आपने forces को resolve कर लिया जैसे कि मैंने बोला था resolution of forces में आप लिज वो वीडियो देख लिजे और यहाँ पर यह जो value है मान देज़े यह point q है ठीक है यह point q तो q point क्या होगा qb will be qb क्या होगा f2 cos theta ठीक है तो अपने a b के 2 point हो गए a b के 2 part हो गए a q और qb ठीक है a q की value अपने को मालू में a q की value है f1 और qb की value है f2 cos theta ठीक है I hope कि यह visible हो f2 ठीक है तो f1 plus f2 cos theta will be a b ठीक है तो अपन कैसे लिखेंगे c b will be c b के value आएगी f2 sin theta और a b की value आ सकती है a b के value आएगी f1 plus f2 cos theta ठीक है तो वही value यहापर मैंने लिख दी तो आप इस तरह से tan beta भी निकाल सकते हो tan beta कैसे होगा tan beta will be simply tan beta के लिए आप कर सकते हो tan beta के लिए आप कर सकते हो ऐसे f1 sin theta upon f2 plus f1 cos theta ठीक है तो इतना सा value आएगा तो beta is in the beta is angle between यह beta क्या है angle between यह beta क्या था beta था angle between r and f2 ठीक है तो यह parallelogram of vector इतना ही था कि कैसे आड करते हैं वगरा forces को और कैसे उसका resultant का value आता है तो इस वीडियो में बस इतना ही था कि कैसे use करना है इसको ठीक है इसका application हम अगले वीडियो में देखेंगे पहला जो question है हमारा forces के उपर का ठीक है तो thank you वीडियो देखने के लिए इस channel को subscribe करें प्लीज और इस video को like करें ठीक है तो thank you वीडियो देखने के लिए